kisan yojana को लेकर अभी हाल ही में एक बड़ा अपडेट निकल कर आ रहा है। अगर आप भी एक किसान हैं तो आपको बता दें कि 1 अगस्त से पहले किसानों को दो महत्वपूर्ण कार्य कराने होंगे, तभी उन्हें आने वाली किस्त भी मिल पाएगी और साथ ही सरकार की तरफ से काफ़ी किसानों को, आप कह सकते हैं कि लाखों की संख्या में ऐसे किसान हैं जिन्हें दो हज़ार रुपये की जगह चार हज़ार रुपये मिलने जा रहे हैं। लेकिन आपको दो बड़े कार्य कराने होंगे, उसके बाद ही आपको चार हज़ार रुपये मिल सकते हैं। अब कौन-कौन से कार्य आपको कराने हैं उसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से तमाम जानकारी देने जा रहे हैं। देखिए, केंद्र सरकार की तरफ से प्रधानमंत्री kisan samman nidhi योजना को शुरू किया गया है और केंद्र सरकार की यह योजना सबसे लोकप्रिय योजना है, जिसका लाभ देश के करोड़ों किसानों को दिया जा रहा है। देखिए, जिन किसानों को अब तक सत्रहवीं किस्त मिल चुकी है वह किसान अब अठारहवीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं। तो अठारहवीं किस्त कब आएगी वह हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ जिन किसानों की किस्तें रुकी हुई हैं उनके लिए भी यह एक महत्वपूर्ण जानकारी होने जा रही है। अगर आप नए किसान हैं और आप प्रधानमंत्री kisan samman nidhi योजना की सभी शर्तें और नियमों को, नियमों का पालन करते हैं तो आप इस योजना में शामिल हो सकते हैं। आप न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यह कार्य आप घर बैठे भी कर सकते हैं, यानी कि आप अपने मोबाइल से फॉर्म को भर सकते हैं। चलिए दो बड़े कार्यों के बारे में बात करते हैं कि सरकार की तरफ से कौन-कौन से कार्य करने के लिए कहा गया है जिससे कि किसानों को आने वाली किस्त यानी कि अट्ठारहवीं किस्त भी मिले और डबल किस्त किसानों को मिले, यानी कि चार हज़ार रुपये किसानों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किए जाएं। तो बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहेगा, तमाम जानकारी आपको दी जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, हम आपको हर वीडियो में kisan yojana की जो हर वीडियो ला रहे हैं उसमें आपको बता रहे हैं कि अट्ठारहवीं किस्त कब आ रही है, कब सरकार ट्रांसफ़र करने जा रही है। लेकिन आप में से कुछ किसान ऐसे हो सकते हैं जिन्होंने वह वीडियो नहीं देखी होगी, तो इस वीडियो में भी हम आपको बता देते हैं कि अट्ठारहवीं किस्त कब आने वाली है। सबसे पहले यही जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, सरकार की तरफ से सत्रहवीं किस्त का पैसा अठारह जून दो हज़ार चौबीस को किया गया था और आप सभी भली भांति जानते हैं कि चार महीने के बाद सरकार किस्त ट्रांसफ़र करती है।
और आने वाली किस्त भी चार महीने बाद ही आने वाली है। तो आप यहाँ पर अनुमान लगा सकते हैं कि सत्रहवीं किस्त जून में ट्रांसफ़र की गई थी और जून से आगे चार महीने बाद आपको अट्ठारहवीं किस्त ट्रांसफ़र की जाएगी। तो आपका जो चौथा महीना होता है वह आपका है अट्ठारहवीं किस्त का अक्टूबर। दोस्तों, अक्टूबर महीने में जो किस्त है वह आने जा रही है। अब दोस्तों, अक्टूबर महीने में आपको अट्ठारहवीं किस्त या फिर अक्टूबर के पहले सप्ताह में आपको अट्ठारहवीं किस्त ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। चलिए अब बात करते हैं कि चार हज़ार रुपये सरकार किन किसानों को देने जा रही है और किसानों को चार हज़ार रुपये लेने के लिए कौन-कौन से कार्य करने होंगे। तो देखिए दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री kisan samman nidhi योजना में कई बड़े नियमों में बदलाव किया गया है। आप भी यह बात जानते होंगे क्योंकि काफ़ी ऐसे किसान हैं, लाखों की संख्या में ऐसे किसान पाए गए हैं जो गलत तरीके से kisan yojana का लाभ ले रहे थे। उनके अकाउंट में हर चार महीने के बाद दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए जा रहे थे। तो ऐसे किसानों को लिस्ट से बाहर करने के लिए या फिर आप कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री kisan samman nidhi योजना से बाहर करने के लिए कई बड़े नियमों को लागू किया है, जिसके अंतर्गत किसानों को भी कुछ कार्य करने को कहा गया था, लेकिन काफ़ी किसानों ने वह कार्य नहीं किए थे, इसलिए उनकी जो किस्तें हैं वह अटक गई थी। तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले बात करते हैं कार्य नंबर एक की। चार हजार रुपये किन किसानों को मिलेंगे? तो देखिए, यह चार हजार रुपये उन्हीं किसानों को मिलेंगे जिनकी किस्तें रुकी हुई हैं। जी हाँ, अगर आप में से ऐसे किसान हैं जिन्हें सत्रहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला था तो उन्हें सरकार सत्रहवीं किस्त के साथ ही अठारहवीं किस्त भी ट्रांसफ़र करने जा रही है। लेकिन उसके लिए दो बड़े कार्य कराने होंगे। कार्य नंबर एक, आपको अपने फार्म में करेक्शन कराना होगा। जी हाँ, यानी कि आपको अपने फार्म को अपडेट कराना होगा, उसके बाद ही आपको किस्त मिल सकती है। हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार काफ़ी ऐसे किसान हैं जिनके फार्म में गलती पाई गई है। देखिए, आपको बता दें कि जब सरकार किस्त का पैसा ट्रांसफ़र करती है तो सबसे पहले किसान की जो किसान का जो फार्म होता है उसको जांचा जाता है कि यह किसान पात्र है या फिर अपात्र है, इन्हें किस्त देनी चाहिए या फिर नहीं देनी चाहिए। उसके बाद ही सरकार पैसा ट्रांसफ़र किसानों के अकाउंट में करती है। तो काफ़ी किसानों के नाम में गलती पाई गई है और काफ़ी ऐसे किसान हैं जो अपना दोस्तों अपना स्थान छोड़कर दूसरे स्थान पर जाकर रहने लगे हैं और उनका आधार कार्ड बदल चुका है। तो ऐसी स्थिति में आपको अपने आधार कार्ड की जो भी इंफॉर्मेशन है वह अपने किसान फार्म में देनी होगी।
क्योंकि अगर आपके आधार कार्ड में और किसान फार्मर के जो भी फार्म हैं, अगर सेम जानकारी होती है, आपका एड्रेस, मोबाइल नंबर, नाम, पता अगर सेम होता है, एक जैसा होता है, तो सरकार आपके अकाउंट में तुरंत पैसा ट्रांसफ़र करती है। लेकिन अगर जानकारी अलग-अलग होती है तो ऐसी स्थिति में किसानों की किस्तें अटक जाती हैं, उन्हें किस्त का लाभ नहीं मिल पाता है। इसलिए आपको अपने फार्म में करेक्शन कराना होगा, जो भी गलती है उसे सही करानी होगी, उसके बाद ही 18वीं किस्त के बाद आपको 17वीं किस्त भी मिल पाएगी। यानी कि आपको एक साथ दो दो हज़ार रुपये, एक साथ चार हज़ार रुपये आपको मिल सकते हैं अगर आप यह कमियां दूर कर लेते हैं, यह कार्य कर लेते हैं। अब कार्य नंबर दो, देखिए कार्य नंबर दो में आपको बता दें कि जिन किसानों ने अपने बैंक खाते से काफ़ी लंबे समय से लेन देन नहीं किया है तो वह अपने बैंक खाते की kyc जरूर करा लें, क्योंकि जो व्यक्ति काफ़ी महीनों से अपने बैंक खाते से न तो पैसा निकाल रहा है और न ही पैसा डाल रहा है, यानी कि अगर वह किसान एक्टिव नहीं है या फिर उनका अकाउंट एक्टिव नहीं है तो ऐसी स्थिति में बैंक अकाउंट को ऑटोमेटिक बंद कर देता है। तो इसलिए आपको जो कार्य है वह kyc कराना है, आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड की फोटो स्टेट बैंक में जाकर जमा कर देनी है, जिससे कि आपकी kyc तुरंत कर दी जाएगी और आने वाली किस्त जो है आपको चार हज़ार मिल सकेगी, आपकी किस्त नहीं रुकेगी। अगर आपको सत्रहवीं किस्त मिल चुकी है तो अट्ठारहवीं किस्त भी आपको तुरंत मिल जाएगी अगर आप kyc करा लेते हैं। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों के जवाब दिए जाएंगे। आपसे हम निवेदन करते हैं कि आप अपने राज्य या फिर ज़िले का नाम जरूर बताइएगा कि आप kisan samman nidhi योजना का लाभ कहां से ले रहे हैं। कोई भी सवाल है सवाल करिएगा, सभी सवालों के जवाब दिए जाएंगे। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त, मिलते हैं अपने स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।